दोस्तों, सही और सटीक जानकारी के लिए Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। Bihar में जब आप 11 केवी या हायर वोल्टेज पे सप्लाई लेते हैं तो आपको एक प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है जो लोगों को मुश्किल लगता है, लेकिन ये मुश्किल नहीं है दोस्तों, आसान है। और इसके बारे में जब मैं आपको बताऊंगा तो आप भी बोलेंगे वास्तव में ये बहुत ही आसान है। तो आज मैं बताऊंगा जो एप्लीकेशन आप कैसे ऑनलाइन या ऑफलाइन कर सकते हैं। जब आप एप्लीकेशन करेंगे तो 10 दिनों के अंदर लोड फिजिबिलिटी देना होता है, कंज्यूमर को इंटीमेट करना होता है, तो उसके बारे में बताएंगे। फिर जो लोड सैंक्शन होता है कार्यपालक अभियंता के ऑफिस से, तो वो लोड सैंक्शन में सिक्योरिटी अमाउंट जो निकालते हैं, जो कंज्यूमर को डिपॉजिट करना होता है, तो उसको कैसे निकालते हैं मैं एक एग्जांपल के साथ बताऊंगा। उसके बाद मैं एस्टिमेट और वर्क ऑर्डर के बारे में बताऊंगा, इसका एस्टिमेट किस तरह अलग होता है जनरल एस्टिमेट से। और उसके बाद मैं बताऊंगा जो इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर जो सर्टिफिकेट देते हैं उसको मैं दिखाऊंगा, एक सैंपल भी दिखाऊंगा, उसका रेट जो होता है रेट चार्ट भी मैं कुछ दिखाऊंगा। और उसके बाद कैसे आप एग्रीमेंट करेंगे और फिर मीटरिंग यूनिट मीटर लग के जो आपका कनेक्शन होगा उसके बारे में मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आप आवेदन जो करेंगे तो Bihar में अगर आप 50 केवीए या उससे ज़्यादा का कनेक्शन लेना चाहते हैं तो आप एचटी में अप्लाई कर सकते हैं। वैसे भी लिमिट है, जो घरेलू कनेक्शन जो है चाहे डी एस वन हो या डी एस टू हो, उसमें 70 किलोवाट से ज़्यादा आप एल टी नहीं ले सकते हैं, आपको एच टी लेना ही पड़ेगा। उसी तरह एन डी एस जो होते हैं उसमें एन डी एस वन और टू में भी यही है, 70 किलोवाट लोड लिमिट है। और फिर औद्योगिक जो है, औद्योगिक में एल टी एस टू में उसमें 74 किलोवाट लोड लिमिट है, उससे ज़्यादा अगर आपको कनेक्शन लेना है तो आपको एच टी में कनेक्शन लेना ही पड़ेगा। तो उसका आप देख रहे हैं डिफरेंट वोल्टेज लेवल पे आप कितना लोड ले सकते हैं और उसका रेट क्या है, यूनिट रेट, क्योंकि ये यूनिट रेट आपको सिक्योरिटी कैलकुलेशन में भी काम आएगा। फिक्स चार्ज तीन सौ रुपया पर के वी ही है बिल में, वो आगे भी आप देखेंगे। तो अप्लाई करने के लिए आप ऑनलाइन कर सकते हैं, आप अप्लाई डिस्कॉम जो है उसका वेबसाइट मैंने दिया हुआ है, उस पर जाके आप कर सकते हैं। मैं लिंक भी नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। फिर ऑफलाइन भी आप अप्लाई चाहें तो कर सकते हैं। 5 सेट में आपको आवेदन करना पड़ेगा और उसका जो एप्लीकेशन फ़ी है सिर्फ आपको वही जमा करना पड़ेगा जीएसटी के साथ, जो कि आठ सौ पचासी रुपये है। इसके बाद जो है 10 दिनों में लोड फिजिबिलिटी आता है, जो कि Bihar में जूनियर इंजीनियर और असिस्टेंट इंजीनियर के माध्यम से ये कार्यपालक अभियंता एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को भेजा जाता है। तो उसका जो फॉर्मेट है उसमें यही है, जो पहले एप्लीकेशन का ब्यौरा रहेगा और फिर डिवीजन सब डिवीजन तो सबसे शुरू में ही रहेगा। फिर आपको किस जगह से लाइन देने का प्रपोजल है वही लिखा रहेगा। जैसे यहाँ देखिए आपको नेम ऑफ पीएसएस यानी किस पावर सब स्टेशन से होगा, 5 नंबर आप देख रहे हैं तो वो पावर सब स्टेशन का नाम रहेगा। फिर किस फीडर से सप्लाई है उसका नाम रहेगा, वो फीडर जिस पावर ट्रांसफार्मर में है उसकी कैपेसिटी रहेगी और उसके बाद उसमें कितना लोड कनेक्टेड है। और आप जानते हैं जो पावर ट्रांसफार्मर का जो मैक्सिमम लोडिंग होता है वो 80% ही होता है, अर्थात 10 एमवीए के पावर ट्रांसफार्मर में आप आठ मेगावाट तक ही लोड दे सकते हैं। तो पहले से कनेक्टेड लोड अगर 3.6 मेगावाट है तो 4.4 मेगावाट लोड है अभी, तो इतना तक का तो कनेक्शन दिया ही जा सकता है। और एक चीज़ और उसमें मेंशन रहेगा जो क्या उस प्रीमाइस पे ड्यूज है या नहीं। अगर ड्यूज है तब तो आपको कनेक्शन नहीं मिलेगा, आपको ड्यूज पहले पेमेंट करना पड़ेगा। और उसमें लास्ट में रिमार्क्स रहेगा जो ड्यू लोड ये सैंक्शन होना चाहिए या नहीं। तो ये अगर सैंक्शन होगा तो आपको कार्यपालक अभियंता की तरफ से सिक्योरिटी का डिमांड किया जाएगा और उसमें बहुत सारे टर्म्स और कंडीशन के साथ आपको एक लेटर भेज दिया जाएगा। तो सबसे महत्वपूर्ण जो होता है सिक्योरिटी कैलकुलेशन, ये कैसे होता है इसके बारे में मैं एक एग्जांपल के साथ बता देता हूँ। ये कितना आसान है आप ही देखिए। तो सबसे पहले हम लोग लोड कैलकुलेट करेंगे, यही L F D H formula मैंने बताया भी था एक दो वीडियो में। तो इसमें क्या होता है ना, जो अप्लाइड लोड है फैक्टर पॉइंट थ्री ही आपको लेना पड़ेगा। रेगुलेटरी कमीशन, माननीय रेगुलेटरी कमीशन ने इस बार भी फैक्टर पॉइंट थ्री ही रखा है। अल्दो डिस्कॉम ने टैरिफ पिटीशन जो फाइल किया था उसमें फैक्टर बढ़ाने का प्रपोजल दिया था, लेकिन माननीय रेगुलेटरी कमीशन जो हैं उन्होंने फैक्टर पॉइंट थ्री ही रखा। और फिर पहले हम लोग एक महीना का निकाल लेते हैं। तो एक महीना का हम लोग अगर एल एफ डी एस से निकालेंगे तो आवर्स ऑफ सप्लाई अगर हम 24 आवर्स लें तो हमारा होता है यूनिट उन्नीस हज़ार चार सौ चालीस के वी ए एच। जी हाँ, Bihar में के वी ए, के वी ए एच यही सब यूनिट में आपका एच टी का बिलिंग वगैरह होता है। तो जब आप यूनिट निकाल लिए तो यूनिट रेट आपको मालूम है ही छः रुपया पचपन पैसा, उसके दर से आप एनर्जी चार्ज निकाल लीजिए। फिर इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी जो कि छः परसेंट है Bihar में सारे कैटेगरी में, तो इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी आप निकाल लीजिए। और फिर एक महीने का फिक्स चार्ज आप निकाल लीजिए, तो तीन सौ रुपया पर के वी ए फिक्स चार्ज है, टोटल सत्ताईस हज़ार हुआ। तो एक महीने का दोस्तों कुल चार्ज कितना हुआ, एनर्जी चार्ज, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी और फिक्स चार्ज को जोड़ने से आपको मिल गया। और एच टी का जो सिक्योरिटी होता है वो दो महीने का टोटल चार्ज होता है, यूनिट चार्ज, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी और फिक्स चार्ज मिला के। तो आपने एक महीने का निकाला, इसको दो से अगर आप मल्टीप्लाई कर लेंगे तो तीन लाख तेईस हज़ार नौ सौ चौवालीस रुपया SecurityDeposit करना पड़ेगा आपको डिपार्टमेंट में। वो लेटर SecurityDeposit का जब आपको मिलेगा तब, क्योंकि ये आप जमा करेंगे उसके बाद ही आपका एस्टिमेट वगैरह बनेगा, नहीं तो आप एस्टिमेट आपका नहीं बनने वाला है। तो फिर एस्टिमेट का क्या है, तो ये एस्टिमेट डिपॉजिट हेड में बनता है। डिपॉजिट हेड का मतलब हुआ सारा काम जो एप्लीकेंट है, पार्टी है, वो कराएगा और डिपार्टमेंटल सुपरविजन चार्ज सिर्फ लिया जाएगा और डिपार्टमेंट के सुपरविजन में वो आदमी काम करेगा। और इसका एस्टिमेट में एक खासियत ये है जो इसमें जो ट्रांसफार्मर लगेगा वो मेंशन नहीं होता है, उसका रेट, कॉस्ट, प्राइस जो भी आप कहिए वो एस्टिमेट में शामिल नहीं होता है। अगर मान लीजिए कोई भी ट्रांसफार्मर का है दो लाख रुपया, अगर वो आप शामिल कर देंगे तो एस्टिमेटेड कॉस्ट बढ़ जाएगा, फिर उसका सुपरविजन चार्ज वगैरह भी बढ़ जाएगा। तो आप देख लीजिए आपको जो एस्टिमेट दिया है उसमें अगर ट्रांसफार्मर है तो आप एक एप्लीकेशन दे दीजिए रिवाइज एस्टिमेट के लिए, क्योंकि एच टी के एस्टिमेट में सिर्फ वो जो डी एस एस होता है डीपी जो बनता है उसका वहाँ तक का होता है, और 11 केवी जो एक्सटेंशन होता है वो सबका होता है। सुपरविजन चार्ज 15% लिया जाता है जो टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट है, और सुपरविजन चार्ज का 18% जीएसटी लिया जाता है। और जब आप सुपरविजन चार्ज और जीएसटी जो आपके एस्टिमेट में मेंशन है वो आप जमा कर देंगे, वो जमा आप डिवीजन ऑफिस में भी हो, में ही होता है। पहले पटना में जमा होता था, लेकिन अब रूल चेंज हो गया है और आसान भी हो गया है। डिवीजन ऑफिस में आप जमा कीजिए, उसका आप रसीद दीजिए सब डिवीजन ऑफिस में या सेक्शन ऑफिस में, तो आपका वर्क ऑर्डर इशू हो जाएगा। उसी तरह एग्जीक्यूटिव सर के पास जाएगा और कार्यपालक अभियंता महोदय के ऑफिस से वर्क ऑर्डर जब आपको निकल जाएगा तो आप काम करने के लिए स्वतंत्र हैं, आप जल्दी काम कर लीजिए। और जब आपका काम हो जाएगा तो आप जो ट्रांसफार्मर लगाएंगे, ट्रांसफार्मर का कैपेसिटी के बारे में भी मैं बता दूं, अब इसका लिमिट हट गया है, आपको जितना मन है उतना कैपेसिटी का आप ट्रांसफार्मर लगाइए। तो इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर साहब से सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, वो आपके प्रीमाइस का इंस्पेक्शन करेंगे जो इंस्टॉलेशन है। उसके बाद ये, ये एक लेटर दे देंगे जो कैसे आप उसको चार्ज कर सकते हैं, उसमें जो कमियां हैं, शॉर्ट कमिंग्स हैं, वो लिख के मेंशन रहेगा, जिसको कि आपको भविष्य में दूर करना पड़ेगा। और जहां तक इनके चार्ज की बात है तो आप दाहिनी तरफ देख रहे हैं जो एक 200 केवीए का ट्रांसफार्मर जो इंस्पेक्शन करेंगे उसका इनका रेट है 600 रुपया। फिर उसके बाद 11 केवी इंसुलेटर जो है, आइसोलेटर सॉरी, उसका भी है 600 रुपया। डीजी सेट अगर कुछ रखे हैं आप बैकअप में, उसका भी रेट है। इसी तरह एलटी केबल और सारा चीज़ का रेट है, तो वो रेट रहेगा। फिर उसमें 50% आरेखन शुल्क उनका लगेगा, और फिर जो अभी 25% इन्हांसमेंट है वो लगेगा, और फिर जो उनका चार्जेज है वो दे के आपको एक रसीद मिलेगा, आप उनको पेमेंट करिए और उसके बाद आपको सर्टिफिकेट ये मिल जाएगा। तो जब आप सर्टिफिकेट ले लेंगे तो आप एग्रीमेंट भी कर लीजिए, क्योंकि डिपार्टमेंट जैसे आपको 10 दिनों के बाद फिजिबिलिटी रिपोर्ट दे दिया, और अगर एल टी एक्सटेंशन है तब तो 45 दिन का आपको टाइम देगा सब कुछ करने में। अगर L sorry H T extension, अगर एच टी एक्सटेंशन नहीं है तब 7 दिनों का आपको नोटिस दे देगा, जो सप्लाई देने के लिए हम तैयार हैं भाई साहब, आप ले लीजिए। और 45 दिन के बाद अगर आप नहीं लेंगे, कुछ उसका और टाइम लिमिट होता है, तो आपका वो बिल चालू कर सकता है। तो आप टाइम से थोड़ा स्टिक रहिए। तो एक बार जब आप इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर का सर्टिफिकेट ले लिया तो फिर आप अपना एग्रीमेंट इसी बीच में करा लेंगे, 3 सेट में एग्रीमेंट करा लेंगे। एच टी का एग्रीमेंट होता है, उसका एक अलग फॉर्मेट होता है, वो फॉर्मेट भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उसके बाद जो है, जो आपको लोड सैंक्शन का लेटर शुरू में मिला था लोड फिजिबिलिटी के बाद, तो उसमें ही मेंशन रहेगा आपका टर्म्स एंड कंडीशन, उसमें लिखा रहेगा जो आपको मीटर जो लगेगा एच टी मीटर, उसके लिए एक सेपरेट रूम बनाना पड़ेगा nine by seven by eight का। और वो जो है आरसीसी सीलिंग हो, यानी उसका छत पूरा ढलिया हो, और गेट जो है आयरन का गेट हो, वो गेट लॉक्ड रहता है, सील्ड रहता है, जिसको कि डिस्कॉम वाले ही जब रीडिंग लेते हैं या कुछ टेस्टिंग करते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं, तभी खोलेंगे, आप खुद से नहीं खोल सकते हैं। तो वो रूम का बनना ज़रूरी है, तभी आपका मीटरिंग यूनिट मीटर लगेगा, वो नहीं बनाएंगे तो आपका नहीं लगेगा। फिर H T metering unit meter का सर्ट बन जाएगा जब आपका इलेक्ट्रिकल इंस्पेक्टर का हो जाएगा, आपके पास मिल जाएगा सर्टिफिकेट। तो मीटरिंग यूनिट और मीटर का जो है एस्टिमेट वो बड़ा ही ईजी है। इसमें क्या होता है दोस्तों, मीटरिंग यूनिट मीटर रहता है, फिर उसका जो भी चार्जेज रहते हैं, कंटीजेंसी, लेबर चार्ज वगैरह सब, ये सब जो रहता है उससे में बना रहेगा। और इसका लेबर चार्ज जो है वो छत्तीस हज़ार रहता है, ये लेबर चार्ज फिक्स ही है, इसी में आपका सारा काम हो जाएगा। वहाँ का जो भी कॉन्ट्रैक्टर है आपका उसी में आपका तार वगैरह जो कंट्रोल केबल सब है ये सब लाएगा, जो भी प्लम्बिंग वर्क है ये सब करेगा, मीटरिंग यूनिट सब इंस्टॉलेशन करेगा। तो छत्तीस हज़ार प्लस जीएसटी अर्थात बयालीस हज़ार आठ चार सौ अस्सी रुपया जमा करना पड़ेगा। बिजली विभाग में जो भी जीएसटी है वो एटीन परसेंट है मैक्सिमम। तो 2.5 स्क्वायर एमएम केबल के थ्रू वो मीटरिंग यूनिट मीटर का कनेक्शन होगा, मीटर आपके रूम में बंद होगा और मीटरिंग यूनिट जो है वो आपके ट्रांसफार्मर के ऊपर जो है चैनल वगैरह में लगा के लगा रहेगा और एमआरटी के उपस्थिति में ये सारा कनेक्शन होगा। और जब ये कनेक्शन हो जाएगा, वहाँ रिपोर्ट बनेगा कनेक्शन का और आपका कनेक्शन शुरू हो जाएगा। आप सप्लाई लीजिए, एंजॉय कीजिए एचटी पे सप्लाई लेके, क्योंकि मीटरिंग तो आपका अब एचटी में ही होगा। तो यही था ब्रीफ HT connection process का। कोई अगर डाउट रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं कोशिश करूंगा जवाब देने का। और मेरे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो ये तो अच्छी बात नहीं है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।